जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। ये जो वीडियो है ये हमारे मार्केट को लेकर एनालिसिस वीडियो है। कल मार्केट में क्या अपॉर्चुनिटी हमें देखने को मिल सकती है, मैं ये नहीं डिस्कस करूंगा कि आपको कॉल लेके बैठना है, पुट लेके बैठना है। देखो, सबसे पहले रीज़न दो है। सबसे पहले आपको मैं पहला रीज़न बताता हूँ। तो आप अगर यहाँ पर 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर Nifty को देखेंगे तो लास्ट जो शुक्रवार का दिन था वो Nifty ने एक रेंज में बिताया। देख सकते हो आप, पूरा एक रेंज में पूरा दिन उसने बिता दिया Nifty ने। दूसरा रीज़न है कि हिंडनबर्ग की रिसर्च से एक रिपोर्ट आई है कि उन्होंने पहले अडानी ग्रुप पर कुछ वो लगाए थे, उसके बाद अब उन्होंने उस इल्ज़ाम में, मतलब उन रिपोर्ट में सेबी को, जो हमारी रेगुलेटरी है, हमारे इंडियन मार्केट Stock Market की जो रेगुलेटरी, उनके चेयरपर्सन को भी इन्वॉल्व कर किया है, प्लस उनके हस्बैंड को, उनके हस्बैंड को भी उन्होंने इन्वॉल्व किया है। तो उसका भी कुछ इफेक्ट मार्केट में हमें देखने को मिल सकता है क्या, तो हम उसको डिस्कस करेंगे। देखिए, मार्केट न्यूज़ बेस्ड अगर मार्केट हुआ तो बड़ा मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। Then क्या है कि जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन था उसमें मार्केट पूरा दिन साइडवेज रहा, तो एक खामोशी के, सुनामी के पहले खामोशी जो बोलते हैं हम, वो वाली हमें मार्केट में देखने को मिली शुक्रवार के दिन। अब यहाँ पर मैं आपको बताऊँ, सबसे पहले यहाँ पर एक बार वनडे के टाइम फ्रेम पर आप थोड़ा सा एक मैं डिस्कस करूँगा एक चीज़ें। देखिए, मार्केट में अप साइड में एक गैप बचा हुआ है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैं एक बार पेन निकाल लेता हूँ। अप साइड में एक गैप बचा हुआ है। गैप कौन सा बचा हुआ है यहाँ पर मैं आपको बताऊं, थोड़ा सा मैं इस पेन को निकाल कर आपको बताता हूँ। अगर मार्केट में एक Bullish मोमेंटम हमें देखने को मिला तो यहाँ पर आप देखो, यहाँ से ये यहाँ तक का ये जो ये ये जो एरिया है ये पूरा गैपिंग एरिया है। वन डे के टाइम फ्रेम पर मैं आपको बता रहा हूँ, अगर मार्केट अप साइड निकलेगा तो इस गैप को फिल करने आ सकता है। अब कुछ लेवल मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, उन लेवल पर अगर आप ट्रेड प्लान करेंगे तो मुझे लगता है कि वहाँ पर आपको बेस्ट रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। तो देखिए, Nifty ने जो आप जो आपका शुक्रवार का दिन था उसमें जो एक रेंज को रेंज को पूरा दिन रेंज में जो बिताया, उस रेंज को आपने मार्क करना है। आपको सबसे पहले उस रेंज को मार्क करना है। यहाँ पर मैंने भी उस रेंज को मार्क कर लिया, आप देख सकते हैं जो लेवल है डाउन साइड में है 24,312 से लेकर अप साइड में 24,419, लगभग ये 103 104 पॉइंट की रेंज है। अगर Nifty आपका फ्लैट ओपन होता है, गैप अप ओपन होता है, ये गैप डाउन ओपन होता है, अगर इस रेंज में डाउन साइड में क्या 24,312 और अप साइड में क्या 24,419, अगर इस रेंज में है तब तक हमें अवॉइड करना है। उसके बाद अगर इस रेंज का अप साइड में आपको ब्रेकआउट देखने को मिले और एक बार इसका रिट्रेसमेंट हो जाए, ऐसा स्विंग बन जाए इस रेंज के आसपास, then आप कॉल साइड अपनी एंट्री प्लान कर सकते हैं। जो आपका टारगेट, फर्स्ट टारगेट रहेगा वो रहेगा 24,500, जो एक साइकोलॉजिकल नंबर है। यहाँ पर थोड़ी देर मार्केट सस्टेन कर सकता है। अगर इस 24,500 को मार्केट ने ब्रेक किया तो मैंने आपको अपसाइड में बता दिया वो गैप फिलिंग करने जा सकता है। अपसाइड में वो फिर यहाँ पर आपकी जो ये गैप बची हुई है लगभग 24,720 तक हमें मार्केट आते हुए देखने को मिल सकता है। तो ये तो रही अपसाइड की बात। अब अगर डाउन साइड निकलेगा तो डाउन साइड में हमें कैसे क्या ट्रेड प्लान करना है, तो भैया जब भी इस रेंज का, जैसे कि 24,312 का रेंज का ब्रेकडाउन देखने को मिला तो यहाँ पर आपको एक रिट्रेसमेंट का वेट तो करना ही, एक स्विंग बने उसके बाद निकले। इस स्विंग के ब्रेकडाउन पर आप एंट्री करो। डाउन साइड में जो पहला टारगेट आपका निकल के आएगा वो सीधा 300 पॉइंट का चौबीस हज़ार चौरासी का एक टारगेट निकल के आएगा और उसके नीचे निकला तो फिर आपको अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करते जाना है, क्योंकि फिर डाउन साइड में आपको बढ़िया करेक्शन मार्केट में देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पर ये तो बात हो गई भैया इस रेंज में ओपन हुआ तो चलेगा, अगर इस रेंज के ऊपर या नीचे ओपन हो गया, मान लीजिए कि बड़ा गैप अप हो जाता है, बड़ा गैप अप हो जाता है, तो मुझे लगता है अगर गैप अप होगा तो एक बार उस गैप को फिल करने मार्केट आएगा। अगर 24,019 पर आने के बाद अगर वो सस्टेन करता है, देन अगर वापस ऊपर निकलता है, देन आपको क्या करना है मैंने बता दिया, कॉल साइड एंट्री करना है। अगर इस रेंज में घुसता है तो फिर अवॉइड करना आपको। या और एक और चीज़, अगर मान लीजिए कि यहाँ पर बड़ा गैप डाउन हो जाता है तो मुझे यहाँ तक लगता है कि वो गैप डाउन को भी एक बार इस रेंज को, इस, इस गैप को फिल करने आएगा। अगर इस गैप को फिल करने आता है देन वापस नीचे निकलता है, आपको क्या करना है मैंने आपको बता दिया, पुट में एंट्री करनी है 24,000 तक के टारगेट तक, जो एक साइकोलॉजिकल नंबर है वहाँ तक आपको जाना है आराम से, कोई दिक्कत नहीं। क्योंकि मार्केट में देखिए एक तो साइडवेज रहा, उसके बाद हिंडनबर्ग की जो रिसर्च की जो रिपोर्ट आई है उससे एक न्यूज़ बेस्ड मार्केट हो सकता है। देन जो मार्केट साइडवेज रहा उसके बाद साइडवेज होने के बाद हमें एक बड़ा मोमेंटम, देखिए मुझे जहाँ तक लगता है कि सोमवार के दिन बड़ा पैसा बन सकता है, क्योंकि मार्केट में एक बड़े मोमेंटम के लिए खड़ा है। मोमेंटम अपसाइड भी मिल सकता है, डाउन साइड भी मिल सकता है, भैया मार्केट है कहीं भी निकल सकता है, लेकिन मोमेंटम जरूर मिलेगा। तो ये कुछ लेवल है मैंने आपके साथ शेयर किए, चौबीस हज़ार उन्नीस से चौबीस हज़ार चार सौ उन्नीस से लेकर चौबीस हज़ार तीन सौ बारह के अवॉइड करना है। देन इसके ऊपर या इसके नीचे आपको अपने सेटअप के अकॉर्डिंग ट्रेड प्लान करना है। चलिए Banknifty को भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। तो हम यहाँ पर Banknifty के चार्ट पर हैं और Banknifty में भी अगर मैं आपको शुक्रवार के दिन बताऊं तो एक रेंज में ही पूरा दिन Banknifty ने निकाल दिया। इतना बड़ा इंडेक्स है ये Banknifty आपका, जो कि पचास हज़ार के आसपास ट्रेड कर रहा है और लगभग इसने 300 पॉइंट की रेंज में पूरा दिन उसने निकाल दिया। अब Banknifty भी मुझे लगता है कि बड़े मोमेंटम के लिए कहीं ना कहीं 700-800 पॉइंट के मोमेंटम के लिए तैयार खड़ा है। तो Banknifty के मैं कुछ चार लेवल दूंगा आपको, बहुत ही सिंपल लेवल है, बस इस तरह ध्यान रखना है आपको कि अगर 50,711 से लेकर पचास हज़ार तीन सौ सत्तासी के बीच में, इस 300 पॉइंट के बीच में अगर ट्रेड करता है तो आपको अवॉइड करना, स्केल पर अपना काम कर सकते हैं भैया। स्केल पर का तो एक दो पॉइंट पाँच पॉइंट मिल जाते हैं तो बहुत है, बट इस रेंज में जो पोजिशनल ट्रेडर है जो अपनी ट्रेड को थोड़ा सा होल्ड करते हैं तो इस रेंज को अवॉइड करना है। अगर इस रेंज का अपसाइड में आपको ब्रेकआउट देखने को मिलता है या इसके ऊपर ओपन होता है और इस रेंज का वापस जो 50,711 इसका रिट्रेसमेंट करके वापस निकलता है, पहला टारगेट आपका रहेगा इक्यावन हज़ार नब्बे का, लगभग यहाँ से तीन सौ साढ़े तीन सौ पॉइंट का मोमेंटम अपसाइड में। अगर इसका भी ब्रेकआउट देखने को मिला इक्यावन हज़ार नब्बे का तो फिर मैंने आपको बताया कि Banknifty में भी एक बड़ा गैप है, उसे फिल करने Banknifty ऊपर जा सकता है। वहीं डाउन साइड में अगर हम बात करें तो अगर मान लो कि बड़ा गैप डाउन होता है या इस रेंज के अंदर भी खुलता है, आपको ध्यान रखना है पचास हज़ार तीन सौ सत्तासी के आसपास Banknifty कुछ कर रहा है क्या। पचास हज़ार तीन सौ सत्तासी का अगर आपको ब्रेकडाउन देखने को मिलता है या फिर बड़ा गैप डाउन होने के बाद इसका एक बार रिट्रेसमेंट करके नीचे आता है, देन आपको पुट साइड एंट्री कर लेना है। आपका जो पहला टारगेट रहेगा वो लगभग उन पचास हज़ार आठ सौ सत्तासी तक का रहने वाला है। उन पचास हज़ार आठ सौ सत्तासी तक Banknifty करेक्शन लेने आ सकता है। अगर वहां पर भी अगर सस्टेन नहीं कर पाता है उन पचास हज़ार आठ सौ सत्तासी तो Banknifty में एक तगड़ा फॉल हमें देखने को मिल सकता है। अगर अब मैं आपको बताऊं कि उन पचास हज़ार आठ सौ सत्तासी को मैं क्यों बता रहा हूं, तो उन पचास हज़ार आठ सौ सत्तासी को मैं इसलिए आपके साथ शेयर कर रहा हूं कि यहाँ पर आप देखो Banknifty ने मल्टीपल टाइम उन पचास हज़ार आठ सौ सत्तासी पर मल्टीपल टाइम आपके यहाँ पर सपोर्ट लिया, आप देख रहे हैं मल्टीपल। तो अगर इसको अगर एक बार रिस्पेक्ट करेगा, यहाँ पर थोड़ी देर सस्टेन करके अगर नीचे निकलता है तो फिर एक बड़ा फॉल हमें मार्केट में देखने को मिल सकता है। तो ये कुछ Nifty और Banknifty के लेवल थे। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और ऐसी नॉलेजेबल वीडियो के लिए चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलना। एंड एक और चीज़, मैं लाइव मार्केट की सारी अपडेट अपने Telegram चैनल पर शेयर करते रहता हूँ, तो मेरे Telegram चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डायरेक्ट Telegram पर जाकर सर्च मत करना, बहुत सारा आपको फ्रॉड देखने को मिल सकता है। ठीक है, मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।